हेलो के टालीशियन आज मैं आप सबको एप्लिकेशन के बारे में थोड़ी हमारी एप्लिकेशन के बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूँ पहले information ले लेते हैं, applications की बाद में दूसरी बात करते हैं, चलो, तो आप भया, हमारी applications है न, वो आप Android में भी use कर सकते हो, iPhones में भी use कर सकते हो, laptop, PC, smart TV, whatever, आप जहां use कर सकते हो, कर सकते हो, clear, सभी आप available रहेगी, WhatsApp में, WhatsApp में, ग्रूप में आपको तीनों के तीनों की link अपन में भी चलेगी, दूसरी बात बता दू, लेकिन हा, format तीनों में थोड़ा-थोड़ा चेंज रहेगा, लेकिन एक बात format में यदि कोई दिकत आई, तो आप मुझे कोद्यक किजिएगा, मैं यहाँ आपको समझाता हूँ, कैसे run करनी है, application में login कैसे करना है, वो अभी आप सिर्फ download करके रखेगा, आज आपको WhatsApp ग्रूप में link मिल जाएगी, सिर्फ download करना है, दूसरा कुछ भी आपको करना नहीं है, उसमें अभी बता दे रहा हो, आप ना तो, यदि आपको login करना चाहो ना, तो login कर लिजेगा, लेकिन उसमें कुछ भी, अलग अलग course की, अल उसमें एक रुपया भी फीज पेमेट नहीं करनी है, यदि आपने कर दी और ट्रांजिक्शन हुआ, फिर आपकी गलती है, मैं यहां से मनाह कर रहा हूँ कि आपको direct applications में कुछ भी फीज पे करनी नहीं है, clear, वो सारी information कैसे फीज पेमेट करनी है, वो भी माबाद में देता हूँ, लेकिन हाँ, applications आप डाउनलोड करके रख दीजिएगा, तो हम यहां पहले applications की थोड़ी ब्याहुत information दे देता हूँ, यह पहले मैंने login किया हुआ है, यह वेव में login है, आपको थोड़ा बहुत change आएगा, यदि आप Android में और दूसरे में change करोगे, तब clear, थोड़ी दिभी घटा दीजिए, तो यहां पे आपको ऐसे format दिया होगा, ऐसा format दिखा होगा, clear, दूसरी बात, यहां पे अलग-अलग courses होगे, आपको जो भी course में यहां से add किया जाएगा, उसका नाम बता दीजिएगा, आपको कुछ tension करने की बात है नहीं, अलग-अलग course में यहा स्टोर में जाने का है आपको, स्टोर में जाने के बाद ऐसा format आपको दिखेगा, वहां content लिखा होगा, यदि आप mobile Android में या तो iPhone में देख रहे हो, वेब में same to same content आपको format दिखेगा, यदि आप web में लोगिन करते हो ना तब, लेकिन mobile में जब लोगिन करोगे ना, तब यह content है, यह horizontal line में आ जाएगा, तो आपको याद क्या रखना है, store में जाकर content में दाना है, store में जाकर content में जाना है, content में आपके सारे lectures आपको daily to daily मिल जाएंगे, clear, content में आपको सारे के सारे lectures मिल जाएंगे, दूसरी बात, यह है हमारे stereo chemistry, stereo chemistry में यदि आप ऐसे lectures को open करोगे, तो यह आपका lectures open हो जाएगा, यहाँ पर मैं आवाज mute कर देता हूँ, आप इसको full screen में देख सकते हो, दूसरी बात भी बता दू, यहाँ आप इसको backward, backward भी कर सकते हो, चलो आपने इसा देखा है, या तो आपको कुछ problem आया कि चलो फिर से थोड़ा lectures repeat करना है, तो आप यहाँ से backward 10 seconds backward जा सकते हो, clear, दूसरी बात, दूसरी बात में बता दू, दूसरी बात बता दू, यहाँ से आप setting दिया हुआ है, setting का option है, settings में जाके, settings में जाके, आप clarity, अलग, अलग clarity set कर सकते हो, 270 से लेके 1080 तक की, यानि की high clarity, आप lectures देख सकते हो, और वया high clarity में ही देखना है आपको, यूँकि low clarity में है बलर हो जाएगा, अब 270 में देखोगे तो आपको कुछ लिखा हुआ नहीं दिखाएगा, clear, इसलिए high clarity का options हमने यहाँ already दिया है, ताकि आपको देखने में problem ना हो, बहुत ही clear, सब point to point, हर एक word आपको clear दिखाए दे, तो high clarity में देखना है, दूसरी facility बता दू, यदि आपने मान लिजी एक बार सारा लिखा, लियक लिया है, लेक्चर, पूरे की पूरी note बना लिए, लगबिन, इमान लिजी आपको two month के बाद एसा लगे, कि फिर से lectures revise करना है, सारे के सारे lectures हमारे applications में रहेंगे net exam तक, यदि आपको फिर से revise करना है न lecture, तो क्या है, आपको revise करोगे, तब तो आप फिर से book बनाने वाले हो नहीं, फिर से material तो revise करने के लिए लिखोगे नहीं, तो उसके लिए एक अच्छी benefit है, आप यहाँ से speed maintain कर सकते हो, अभी one normal speed में रहेगा, दूसरी two double speed में यदि आप revise कर करोगे, तब तो आपको लिखा हुआ होगा, रिवाइस करने के लिए तो speed में lecture देखोगे, तो भी चलेगा, तो यहाँ से आप speed maintain कर सकते हो, सारी की सारी clear, तो यहाँ settings में जाकर speed maintain का option है, slow speed भी कर सकते हो, high speed में भी lectures देख सकते हो, तो यह हमारी applications की बात थी, फिर से मैं आ जाना है, बाद में store में जाने के बाद, यहाँ से आपको एक registration के लिए call आएगा, जब आप piece payment कर दोगे, तब आपको यहाँ management में से registration के लिए call आएगा, उसमें आपका number register करवाया होगा, applications में यहाँ से register करवा देंगे वो लोग, तो आपको management में से जब call आये, तो सिर्थ एक काम करना है, OTP देना है, दूसरा कुछ आपको खुद को कुछ purchase करना नहीं है, applications में, फिर बता दे रहा हूँ, कुछ भी purchase मत करना, यहाँ अलग-अलग courses की अलग-अलग price आपको दी होगी, लेकिन आपको purchase नहीं करना है, फिर आपके साथ कुछ फ्रोड हो जाए न भया, तो गलत बात रहेगी, इसलिए कहता हूँ, applications में direct payment नहीं करनी है, दूसरी बात, अब मैं कह देता हूँ, यह applications की बात तो हो गई, अब मैं यहाँ आपको दूसरी बात बता दूँ, कि आपको login कैसे करना है, login करना कैसे है, तो आपको login करने के लिए भया, यहाँ से management में से call आएगा, कब आएगा, जब आप फीज payment कर दोगे, फीज payment आपने कर दी है, तब फीज payment करने के बाद, फीज payment की सारी information, वोट्शेप ग्रूप में मिल जाएगी, कैसे फीज payment करनी है, यह तो आप direct online account transaction कर सकते हो, google phone पे, वो सारी detail उसकी आपको वोट्शेप ग्रूप में मि आपने direct account to account transaction किया है, तो आपको successfully payment का, आपको screenshot दिखाई देगा, या तो google पे किया है, तो आप जिस number पे भी google पे करते हो, वहाँ पे आपको successfully transaction का, आपको photos दिखेगा, तो आपको वहाँ से screenshot ले लेना है, आपका mobile का, जितनी भी आपने face pay की है, उसका screenshot ले लीजिएगा, फ 94095, यह number पे, in short, WhatsApp number आपको एक दिया होगा, एक WhatsApp number पे कौन सी detail भेजनी है, वह बता देता हूँ, आपका full name भेजना है, full name, फिर आपने जो mobile number register करवाया है, यानि कि Google form में जो registration number करवाया है, mobile number, register mobile number, register mobile number भी send करना है, उसी number पे, आपने जो face payment की है, उसका photos, या तो screenshot जो भी है, उसका photos आपको वह number पे send करना है, clear, बाद में यहां से आपको, बाद में यहां से आपको management में से call आएगा, management में से call आएगा, यह number भी मैं बता देता हूँ, 94095-528-52082, यह number पे आपको WhatsApp कर देना है, clear, और दूसरा number भी आपको दे दिया जाएगा, जब आप कर दोगे na, registration fees payment कर दोगे, बाद में आपको management में से call आएगा, for the verification, आपका verification हो जाएगा, number का, यहां से आपको verification करने के बाद, आपको applications में सारे lectures दिखाए देंगे, और यह था, सिर्फ अभी आप guest user login कर सकते हो, दूसरी बात, अब मैं कह देता हूँ, आज Sunday है, Monday, आपके कोई भी lectures रही रहेगे, Monday आपके lectures नहीं रहेगे, totally fee payment की procedure रहेगी, आपको सिर्फ Monday के दिन fees payment कर देनी है, Tuesday के, यानि कि मंगलवार से सारे lectures हमारी applications में आएंगे, और applications में जो भी student ने fees pay की होगी, वही वो applications में देख सकेंगे, clear, तो आपको Monday के दिन fees payment कर देनी है, Tuesday से लेकर सारे हमारे long course की सुरुवात हो जाएगी, बीना किसी रुकावट के, तो Monday आपके लिए fees payment और registration का दिन रहे तूजडे से आपको, यानि कि मंगलवार से हमारा long course totally पूरी strength के सार्ट हो जाएगा, तो Monday के दिन आपकी procedure खतम कर दिजेगा, Monday के दिन ही साम तक, साम तक आप application में एड हो जाओगे, clear, और application कैसे run करनी है, वो आपको information दे देंगे, clear, तो मिलते हैं, हम applications में, thank you very much. झाल